नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। जैसा कि हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए जो खबर निकल कर आ रही है, ये लोकसभा बजट जो है कि पेश होने वाला है आज, जिससे पहले जो है कि आंगनबाड़ी संगठनों द्वारा प्रधानमंत्री जी तक जो है कि ये बात पहुँचाई गई है और जो है कि बाल विकास मंत्री है उनके पास ये जो है कि बजट पर बातें पहुँचाई गई है। जैसा कि हम आपको बता दें कि बजट दो हज़ार चौबीस में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। ये क्या बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, आइए देखते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि ये बड़ा बदलाव जो देखने को मिलेगा, इसमें जो है कि बारह सूत्री मांगों को लेकर जो है कि सुझाव दिया गया है बाल विकास मंत्री को और प्रधानमंत्री जी तक ये बातें पहुंचाई गई है, तो इससे संबंधित जो है कि बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है इस बजट में। आइए देखते हैं ये क्या सुझाव दिया गया है, क्या क्या जो है कि मांगे की गई है, इसको हम पूरे डिटेल से देखेंगे और जानेंगे। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर हेडलाइन दिख रहा होगा कि लोकसभा बजट सत्र में आंगनबाड़ी के मानदेय बढ़ोतरी को लेकर पत्र भेजा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि लोकसभा बजट सत्र में जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय बढ़ोतरी को लेकर पत्र भेजा गया है, जिसमें आंगनबाड़ी बहनों की ये बारह जो है कि मांगे की गई है, बारह समस्याओं से अवगत कराया गया है बाल विकास मंत्री को। आइए देखते हैं इसमें क्या क्या मांगे आंगनबाड़ी बहनों की पूरी होगी। आप अपना विचार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब वीडियो में जो है कि शुरू से अंत तक आप बने रहिएगा। यहाँ पे देखिए, आइए हम सीधा लेटर की तरफ ले चलते हैं। लेटर देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश से ये लेटर भेजा गया है। ये किसको भेजा गया है कि सेवा में श्रीमती अन्नपूर्णा देवी जी, माननीय मंत्री महिला एवं बाल विकास, भारत सरकार, नई दिल्ली को ये लेटर भेजा गया है। दिनांक ये देख सकते हैं आपकी उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस, उन्नीस जुलाई को ये लेटर भेजा गया है। विषय देखिए, बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के चार लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की मांगों एवं जो है कि समस्याओं के निराकरण के संबंध में, तो कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में चार लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री सहायिकाओं की मांगों की समस्याओं के निराकरण संबंधी जो है कि ये पत्र भेजा गया है। आइए देखते हैं हम इसमें एक एक करके क्या क्या जो है कि मांगे रखी गई है, क्या मांग की गई है। देखिए, पहले नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी महिलाओं को केंद्रीय कर्मचारी घोषित किया जाए। जब तक घोषित नहीं किया जाता है तब तक जो है कि कार्यकर्त्री, मिनी कार्यकर्त्री को न्यूनतम मजदूरी जो है कि पंद्रह हजार रुपया व सहायिका को जो है कि सात हजार पाँच सौ रुपया प्रतिमाह दिया जाए। उसके बाद दूसरी मांगे बताई जा रही है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को बीस वर्ष की सेवा के उपरांत दो लाख रुपया एवं जो है कि दस वर्ष के लिए जो है कि सहायिकाओं को बीस वर्ष की सेवा के उपरांत जो है कि एक लाख रुपया तथा जो है कि इस सेवा के उपरांत सात हजार पाँच सौ रुपया जो है कि दिया जाए अथवा जो है कि अन्य राज्यों की भांति जो है कि योजनाओं का लाभ भी दिया जाए। तीसरे नंबर बताया जा रहा है कि मई 2019 में अब अब तक जो है कि मोबाइल रिचार्ज का पैसा नहीं आया। बताया जा रहा है कि मई 2019 में छः महीने के लिए पैसा जारी किया गया था, आया था। उसके बाद जो है कि अब तक पैसा आंगनबाड़ी बहनों को मोबाइल रिचार्ज का नहीं आया है, उसको भेजा जाए, दिया जाए। चौथे नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री की सौ समय भर्ती जो है कि न होने के कारण बहुत से आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के पास जो है कि तीन तीन आंगनबाड़ी केंद्र का चार्ज है। चार्ज प्राप्त करने, प्राप्त कर केंद्र का जो है कि कार्य पूर्ण करने के बाद भी जो है कि पीएलआई नहीं मिल पाती है। उसके बाद जो है कि पाँचवें नंबर बताया जा रहा है कि समय समय पर आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों सहायिकाओं की समस्याओं के निराकरण हेतु संगठन से वार्ता नहीं की जाती है। उक्त के क्रम में विभाग को निर्देशित करें कि मान्यता प्राप्त आंगनबाड़ी संगठन से वार्ता कर उनकी समस्याओं का निराकरण किया जाए। छठवें नंबर बताया जा रहा है कि मोबाइल पर लगातार आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री द्वारा कार्य करने के बाद भी जो है कि रजिस्टर वर्क भी जो है कि कराया जाता है। भारत सरकार के आदेश में जो है कि राजस्थान में रजिस्टर वर्क को जो है कि समाप्त कर दिया गया है। वैसे जो है कि भारत सरकार द्वारा जो है कि सभी राज्यों में रजिस्टर का वर्क समाप्त किया जाए। सातवें नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को अधिकारियों द्वारा जो है कि बुलाई जाने वाली बैठक में कार्यकर्त्री को यात्रा भत्ता भी जो है कि दिया जाए। छठवें आठवें नंबर बताया जा रहा है कि पोषण मिशन के अंतर्गत सामुदायिक गतिविधियों की फंड जो है कि राशि का भुगतान कई कई बार जो है कि एक एक वर्ष के बाद जो है कि पैसा आता है, इसको सौ समय जो है कि भुगतान किया जाए। नौवें नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को चिकित्सा के इलाज हेतु भर्ती के दिनों तक पूरा मानदेय जो है कि दिया जाए एवं जो है कि इन्हें वर्ष में जो है कि सेवा तन पंद्रह दिन का जो है कि चिकित्सा अवकाश भी दिया जाए। दसवें नंबर बताया जा रहा है कि मुख्य सेविकाओं की सभी रिक्त पदों पर जो है कि शत प्रतिशत आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को जो है कि वरिष्ठता के आधार पर पदोन्नति किया जाए। ग्यारहवें नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं को प्राथमिक पाठशालाओं में नौकरी के समायोजन में जो है कि छूट देकर इनका कोटा जो है कि निर्धारित किया जाए। बारहवें नंबर बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं को जो है कि क्रमशः पाँच सौ रुपये और ढाई सौ रुपये प्रति वर्ष जो है कि इनके मानदेय में वृद्धि किया जाए। अतः जो है कि संगठन आपसे अनुरोध करता है कि उपरोक्त हमारी मांगों पर विचार करते हुए जो है कि अति शीघ्र जो है कि कार्रवाई करने का कृपा किए। तो इस तरह से यहाँ पे जो है कि बजट से पहले जो है कि ये लेटर भेजा गया है बाल विकास मंत्री जो अन्नपूर्णा देवी हैं, उनके पास अपनी मांगों को लेकर जो है कि अवगत कराया गया, अपनी समस्याओं से अवगत कराया गया है। अब देखने वाली बात यह है कि आज बजट पेश होगा, इसमें जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के संबंध में जो है कि क्या क्या बदलाव देखने को मिलेगा क्या क्या जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए नई घोषणाएं जो है कि सरकार करती है। अब बजट पेश होने के बाद ही जो है कि ये पता चलेगा और देखने को मिलेगा। तो ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही थी उत्तर प्रदेश से, जो केंद्रीय मंत्री बाल विकास मंत्री जी को ये पत्र भेजा गया है, जिस पत्र के माध्यम से इसकी जो है कि जानकारी दी गई है। तो ये थी आज की बड़ी खबर जो हम आपको पूरे डिटेल से दिए हैं। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले किसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।